आषाढ़ मास में पड़ने वाली पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन चारों वेदों का ज्ञान देने वाले महर्षि वेदव्यास जी का जन्म हुआ था। संपूर्ण मानव जाति के प्रति उनके योगदान को देखते हुए उनके जन्मोत्सव को गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है और उन्हें प्रथम गुरु भी कहा जाता है। पूर्णिमा के दिन ही भगवान विष्णु की पूजा का भी विशेष महत्व है। तो आज आपको बताते हैं गुरु पूर्णिमा की तिथि और शुभ मुहूर्त के साथ ही इस दिन की पूजा विधि और नियम के बारे में। आज के दिन अगर संभव हो तो किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए, नहीं तो आप घर पर भी नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। साफ शुद्ध वस्त्र धारण करने के बाद व्यास जी के चित्र को सुगंधित फूल या माला अर्पित करके फिर अपने गुरु के पास जाना चाहिए। उन्हें ऊंचे और सुसज्जित आसन पर बिठाकर पुष्पमाला पहनानी चाहिए। इसके बाद कुछ दक्षिणा और सामग्री आदि उन्हें भेंट करके उनके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। वैसे तो हर शिष्य का कर्तव्य है कि अपने गुरु का हर दिन सम्मान करे, हर दिन उनका पूजन करे, लेकिन फिर भी एक दिन महत्वपूर्ण होता है जिस दिन अपने अपने गुरु की खास तरीके से पूजा करके उन्हें उपहार आदि देकर प्रसन्न किया जाता है, उन्हें दक्षिणा आदि देकर उनका आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि वेद व्यास जी ऋषि पराशर के पुत्र थे। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार महर्षि व्यास जी तीनों कालों के ज्ञाता थे। उन्होंने अपनी दिव्य दृष्टि से देखकर ये जान लिया था कि कलयुग में धर्म के प्रति लोगों की रुचि कम हो जाएगी और मनुष्य ईश्वर में विश्वास नहीं करेगा, अपने कर्तव्य से विमुख और कम आयु वाला हो जाएगा। एक बड़े और संपूर्ण वेद का अध्ययन करना उसके वश की बात भी नहीं होगी। इसलिए महर्षि वेदव्यास जी ने वेद को चार भागों में बांट दिया, जिससे कि अल्प बुद्धि और अल्प स्मरण शक्ति रखने वाले लोग भी वेदों का अध्ययन करके लाभ उठा सकें। अब जानिए तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। सबसे पहले आप सभी को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं और आप में से उन सभी श्रोतागणों का भी बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने पूरे आषाढ़ महीने में हमारे चैनल पर आषाढ़ मास महात्म्य की कथाएं सुनी। उम्मीद है आने वाले सावन महीने में आप हमारे चैनल पर सावन मास महात्म्य और शिव महापुराण की कथाएं भी सुनेंगे। साल 2023 में इस बार 3 जुलाई सोमवार के दिन गुरु पूर्णिमा यानी आषाढ़ पूर्णिमा है। इसी दिन पूर्णिमा का उपवास, श्री सत्यनारायण उपवास और पूर्णिमा का स्नान दान किया जाएगा। पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी 2 जुलाई रविवार रात आठ बजकर बाईस मिनट से और 3 जुलाई सोमवार की शाम पाँच बजकर आठ मिनट पर समाप्त हो जाएगी। क्योंकि इस बार पूर्णिमा सोमवार के दिन पड़ रही है, ऐसे में भगवान शिव जो अपने मस्तक पर अर्धचंद्र धारण करते हैं, उन सहित समस्त शिव परिवार की पूजा भी करनी चाहिए। और पूर्णिमा की तिथि चंद्र देवता को समर्पित होती है, ऐसे में शाम के समय चंद्र देवता की पूजा जरूर करें। चंद्र देवता को अर्घ दें और जो लोग उपवास रखते हैं वो चंद्र देवता को अर्घ देने के बाद अपना उपवास खोल सकते हैं।
आज के दिन सूर्योदय का समय सुबह पाँच बजकर उनचास मिनट, सूर्यास्त का समय शाम सात बजकर बारह मिनट, ब्रह्म मुहूर्त का समय सुबह चार बजकर तेरह मिनट से पाँच बजकर एक मिनट और राहुकाल का समय जो कि अशुभ मुहूर्त होता है सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक रहेगा। पूर्णिमा के स्नान के लिए सुबह सूर्योदय से पहले और खास तौर पर ब्रह्म मुहूर्त का समय सबसे उत्तम माना जाता है, इसलिए आपको ब्रह्म मुहूर्त में ही पूर्णिमा का स्नान करना चाहिए। आज के दिन चंद्रोदय का समय रहेगा रात सात बजकर इकतीस मिनट पर। क्योंकि पूर्णिमा तिथि चंद्रोदय से पहले ही समाप्त हो रही है, तब भी आपको चंद्र देवता की पूजा इसी समय करनी है और इसी समय के बाद आप अपना उपवास भी खोल सकते हैं। पूर्णिमा के दिन खास तौर पर खीर का भोग चंद्र देवता को और माँ लक्ष्मी जी को अर्पित किया जाता है। भगवान विष्णु का पूजन भी इस दिन किया जाता है। ऐसे में आपकी जो भी मनोकामना हो उसकी पूर्ति के लिए प्रार्थना करके आप भी गुरु पूर्णिमा का उपवास रख सकते हैं। इस दिन सुनी जाने वाली पूर्णिमा व्रत की कथा और श्री सत्यनारायण व्रत की कथा भी हमारे चैनल पर सुनाई जाएगी। अगर आपको हमारे चैनल की जानकारियाँ अच्छी लगती हो तो आप हमारे चैनल पर इन कथाओं को भी जरूर सुनिएगा।